अचारी डोसा जो बहुत टेस्टी बनता है और इजी सारा समान हमें घर पे ही मिल जाता है तो चलिए हम बनाते हैं अपना अचारी डोसा यह हमने लिए है यहांपे बैटर है इसमें हमने एक कप चाबल और आदर कप उड़त डाल डाल ता जिसको सोग करने के बाद पीस लिया फर्मिट गढ़े तो अच्छे से फर्मिट शोगी यह जो अचार होता है यह उसका मसाला है और यह हमने लिए एक प्याज और उसी में ए अब पहले इसमें डालेंगे थोड़ा सा बैटर डालना है जादा नहीं डालना है हमने दो चमचे इसमें डाला बैटर और अब हम इसमें डालेंगे आचार का मसाला इसमें हमने दो चमच अचार का मसाला डालके अब हम इसको पीज लेंगे मसाला बिल्कुल तैयार है अब इसको अपने अपने जो हमारा बैटर का हम इसे में सबको मेक्स कर देंगे будем अजय को मैं पेटर तेयर है , अब हम बजाए अब बना हैम अबेटर पेटर तयारू हो जुका है अब हम बनाएंगे अबना अबना आलू का मसाला इसमें जो हम फिलिंग भरेंगे उसके निकला था हम उसी तेल में इसको बनाएंगे चुकि इससे बहुत अच्छा फ्लेबर आता है इसको थोड़ा गरम कर लें पहले तेल गरम हो चुका अच्छे से अब हम इसमें डालेंगे राई कड़ी पता अब हम ताल देंगे प्याज और अपनी हरी में इसको बहुत जादा करना है हवार उकर को ya करना है यह मारी थे निकार भून चुकिया हम इसको बहुत जादर है ने भूनेंगे अब हम अपने इसमें डालेंगेए हआ कि आपको इसको में नामादार निकतर तक द्जितनी हम इन नमागी डालेंगे क्योंकि इस अचार का फ्लेवर है वह बहुत अच्छा आता है इसमें और बहुत अच्छे टेस्ट गरता है यह अब हमारे अब हम इसमें डालेंगे अपना अचार का जो मसाला गा और अब इसमें डालेंगे सॉल्ट अपनी टेस्ट के अनुसाहाँ डालें सॉल्ट को और इसको अच्छे से मिक्स करें इसमें से बहुती अच्छी स्मेल आ रही है जो अचार की स्मेल होती है तो अब हम इसको गैस को बंद कर देंगे अब हम अपना डूसा बनाएंगे तो हमने यह नौन इस्टिक पैन लिया है यह हलका सा गरम होका है इस पर ओल लगाने की जोट नहीं है आपको रोजा नीचे लगता नहीं है मुद्ध कुछ में पalock अंब हम इसको फोड़ा सा पकने देंगे अब हम इसको पकने देंगे इह दीधे अपन निखतें लगता है जब यह प्रॉपर पक जाएगा खुदसे पर नगाने परण दोसा कॉछा और दोस है शारा गज्टास में चाहरा बन के तेयर है और अभी क्रण्ची आपकि सकते हैं यह देखिए कितना क्रंची है बिल्कुल और हमने इसको सामबर और चटनी के साथ में सर्फ किया है यह चटनी हमने नारिल और आप इसको अपने घर पे बना के हमें जबरू बताईएगा कि आपको कैसा लगा इसका टेस्ट और यह आपको खाने में कैसा लगा तो प्लीज हमा